नमस्कार दोस्तों, जीवित्पुत्रिका व्रत यानी जितिया की आप सबको बहुत बहुत बधाई। हम माताओं के लिए बहुत ही खास दिन होता है जीवित्पुत्रिका व्रत। हर माता के लिए यह बहुत ही खास दिन होता है, क्योंकि इस दिन वह अपने बच्चों की लंबी उम्र के लिए, दीर्घायु होने के लिए व्रत करती है। इसीलिए यह दिन बहुत ही खास होता है। इसमें कोई कमी ना रह जाए, इसकी तैयारी हम पहले से ही करते हैं। तो आइए हम पूजा की सामग्री तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हम एक पीले रंग का वस्त्र लेंगे, एक चौकी लेके उस पर पीले रंग का कपड़ा बिछाएँगे, क्योंकि पीले रंग की वस्त्र से ही देवता की पूजा होती है। देवियों की पूजा में लाल वस्त्र चाहिए होता है। देखिए इस तरह से हम कुश का जितवाहन बना लेंगे। कुश आपको बड़े ही आसानी से किसी भी पूजा सामग्री के दुकान में मिल जाएगा। इस तरह से हम कुश का जितवाहन बना लेंगे, जीवतिया जितिया महाराज बनाएँगे। उसके साथ हम एक चील और सियारी में ही बना लेंगे, क्योंकि चील और सियारी नहीं के साथ में कथा सुनती हैं तो ये भी ज़रूरी है। तो आपको जैसे आए, मुझे भी जैसा आया, मैंने वैसी आकृति दे दी है, तो आपको भी जैसे आए वैसे ही मिट्टी से थोड़ी सी आकृति बना दीजिए। वैसे कोई ज़्यादा कलाकारी करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम पूजा की थाली सजा लेते हैं। तो देखिए हमें थाली में दीपक लेना है। शुद्ध देसी घी का आप एक दीपक लीजिए। इसमें आप दीपक के साथ गंगा जल रखिए। कलश में डालने के लिए हमें गंगा जल की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप गंगा जल ले लीजिए। इसके बाद हमें चंदन चाहिए होगा, पीले चंदन से ही लीजिए। हम मौली लेंगे, वस्त्र स्वरूप का अलावा समर्पित करने के लिए हमें मौली चाहिए। इसके बाद हमारी थाली में जो सामग्री है वह है चंदन। चंदन तो हमने पहले ले लिया है, ये कुमकुम है। रोड़ी लेंगे कुमकुम, क्योंकि इसकी भी ज़रूरत होती है। यहाँ देवता को चंदन लगाएँगे दे और चीलो सियारी को कुमकुम लगा सकते हैं। इसके बाद हम जनेऊ लेंगे, तो इसके लिए हमें जनेऊ चाहिए। हल्दी लेंगे, कलश में डालने के लिए भी हमें हल्दी की ज़रूरत पड़ेगी। कपूर लेंगे, आरती करने के लिए हमें कपूर चाहिए। माचिस चाहिए, माचिस आप ले लीजिए। इसके बाद हम एक माला लेंगे, जीमूतवाहन महाराज को पहनाने के लिए माला लेंगे। आप चाहे तो नहीं भी ले सकते, इसे स्किप भी कर सकते हैं। हम ले लिए हैं, आप लोग चाहे तो लीजिए, नहीं तो नहीं लीजिए। धूप लेंगे, कलश में डालने के लिए हमें एक सुपारी, लौंग, इलायची और एक रुपए का सिक्का लेंगे। इसके बाद सबसे ज़रूरी जो होता है हमें वह डोरा होता है। जितिया का जो डोरा होता है ना, वो हम लेंगे। देखिए मेरे पास तो इस तरह से सोने के बना हुआ है, आपके पास भी बना हुआ है तो आप उसे भी ले लीजिए। नए धागे में बना लीजिए, क्योंकि धागा बदलना बहुत ज़रूरी है, तो आप धागा चेंज कर लीजिए। इस तरह से आप जीमूतवाहन का डोरा ले लीजिए। तो इतनी सामग्री हमारी पूजा के लिए होगी, जो पूजा में पर्याप्त होगी। इसके अलावा आपके यहाँ जो भी लगता है आप वो ले सकते हैं। उसके बाद पारा, अगर आपके पास डोरा नहीं है तो आप मौली का इस तरह का डोरा बना लीजिए। जितने बच्चे हैं उतनी गांठें लगा लीजिए। मेरे जितने बच्चे हैं मैंने उतनी गांठों का डोरा पहना है, लिया हुआ है। आपके जितने बच्चे हैं वो उतने तरह का डोरा बना लीजिए। अगर आपके यहाँ जितिया नहीं चलता है तो आप इस तरह का डोरा बना सकते हैं। हमारे यहाँ सोने का जितिया चलता है तो हमने सोने का बना के रखा हुआ है। आपको जो लगे आप वो बन ले लीजिए, जितिया डोरा ले लीजिए या फिर बाज़ार से ले लीजिए। फिर हम कलश लेंगे।
इस तरह से हम एक लोटा लेंगे जिसमें हमने पहले से स्वास्तिक बनाया हुआ है, मौली लगाया हुआ है, इसे कलश लेंगे। फिर हम पाँच पल्लव लेंगे। पल्लव में भी हमने पहले से टीका लगा लिया है। ये सब आप पहले कर लेंगे तो पूजा के समय आपको देरी नहीं होगी। तो इस तरह से हम पाँच पल्लव लेंगे। आपके पास आम के पत्ते हो तो ठीक है, नहीं तो आप अशोक के पत्ते भी ले सकते हैं। उसके बाद जो देखिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ये झींगी ज़रूरी नहीं होती है पूजा में, बस मैंने ऐसे ही रखा हुआ है। हाँ, इसके पत्ते ज़रूरी होते हैं। इस तरह के फल होता है, इसका पत्ता होता है, ये झींगी का पत्ता चाहिए हमें। इसे आपको नहाने खाने के दिन, पारण के दिन और कथा सुनने के दिन, पूजा के लिए सभी समय आपको ज़रूरत होगी, तो आप थोड़ी ज़्यादा ही ले लीजिए। इसके बाद देखिए हमें फूल लेने हैं, बेलपत्र लेने हैं, पान के पत्ते लेने हैं, दूब लेने हैं। फूल आपको जो भी हो आप ले सकते हैं, आपको जो फूल मिले यथासंभव आसानी से मिल जाए आप ले लीजिए। इसके बाद फूल की कोई खास ये नहीं है कि आपको लाल पीले फूल ही लेने हैं। इसके बाद घर से बने हुए कोई भी आटे का प्रसाद लेना है। इसमें आटे का प्रसाद बनाना बहुत ज़रूरी होता है, तो आप घर में कुछ भी बना लीजिए, पूड़े बना लीजिए, पूड़ी बना लीजिए, मीठी पूरी बना लीजिए, गुलगुले बना लीजिए, आपको जो चाहिए आप बना लीजिए। इसके बाद हम फल लेंगे तो कोई भी ऋतु फल हम ले सकते हैं। इसके बाद हमें चने लेने हैं, भिगोए हुए चने लेने हैं। अगर अंकुरित हो तो बहुत ही अच्छे हैं, आप एक रात पहले ही इसे भिगो लीजिए। इसके बाद हमें कच्चे चावल लेने हैं कलश में लगाने के लिए, तो चावल आप थोड़े से ज़्यादा ही ले लीजिए, कलश बनाने के लिए चावल की ज़रूरत होगी। इसके बाद हम ड्राई फ्रूट्स लेंगे। अगर हमारे बच्चे बाहर रहते हैं तो हमें उन्हें ड्राई फ्रूट्स भोग के रूप में रख देना पड़ता है, जब वो आएंगे तो उन्हें देंगे। मिठाई आप कोई भी ले सकते हैं, मिठाइयाँ ज़रूरी नहीं है। आटे से बना प्रसाद ले लिए, मिठाई आपको ज़रूरी है तो आप लीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। इसे बच्चों को मिठाइयाँ पसंद होती है इसलिए हम मिठाइयाँ ज़रूर लेंगे, कोई भी मिठाई आप ले सकते हैं, जो भी आपके बच्चे को पसंद हो आप मिठाई लीजिए, क्योंकि अब पूजा बच्चों के लिए होती है तो बच्चों के पसंद की चीज़ें बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद देखिए हमें खीरा लेनी है, तो हमें इस तरह की डंटल वाली खीरा लेना है। जो डंटी होता है ना लगा हुआ, उस डंटल वाला खीरा लेना है। कहीं कहीं खीरे में ही लगाकर अपने जितवाहन को कथा सुना जाता है, तो इसलिए हमें खीरा लेना। अब खीरा बड़े साइज़ के लीजिए, थोड़ा मोटा पका हुआ हो, ताकि हमारे बच्चे की उम्र भी ऐसी ही लंबी हो। इस तरह से थोड़ा पका हुआ बड़ा खीरा लेना है, तो इस तरह से हम खीरा ले लेंगे। इसके बाद हमारी सामग्री में होगी ये सारे सामान, इतने सारे सामान तो हमारे काफ़ी पर्याप्त हैं। इसके बाद हमें और सभी चीज़ लेनी है, तो हम कलश में रखने के लिए एक जटा वाला नारियल ले लेंगे, ना जटा हो, इसमें होनी चाहिए। इसके बाद हम इसमें मौली पहले से लपेट लेंगे और तिलक भी लगा लेंगे, ताकि हम पहले ही तैयारी कर लें। जब हम सामग्री की तैयारी करते हैं तो हम सब सारी सामग्री की तैयारी कर लेते हैं। इसके बाद देखिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हमारे बच्चों के लिए होता है यह व्रत, तो आप बच्चों के लिए कपड़े ज़रूर लें। कोई भी ऐसा सामान लें जो बच्चों के लिए ज़रूर होना चाहिए। खिलौने ले लें, कपड़े ले लें। अगर कपड़े नहीं लिए हैं तो कुछ पैसे रख दीजिए, जिससे आप अपने बच्चों के लिए ही कुछ सामान खरीदिए। इसलिए इस व्रत में बच्चों का ही व्रत है तो आप ज़रूर कीजिए। नहीं हो तो कुछ द्रव्य ही रख दीजिए, कुछ पैसे ही रख दीजिए, जिससे आप बाद में बच्चों के लिए कुछ सामान खरीद लें। इसलिए बच्चों के लिए सामान खरीदने के लिए आपको बच्चों के कपड़े या कुछ भी लेना चाहिए। मैंने अपनी दोनों बच्चों के लिए ही एक एक कपड़ा रखा है। इस तरह से या तो आप पैसे रख लें या तो कपड़े रख लें, लेकिन बच्चों के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर कर दें। फिर हम दक्षिणा लेंगे। ये पूजा में हम जो दक्षिणा देंगे उसके लिए है, दक्षिणा बहुत ज़रूरी होती है। पूजा में रही कमियों को पूरा करता है, इसलिए हम दक्षिणा ज़रूर लेंगे। यथासंभव दक्षिणा लीजिए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि वीडियो में दिखाया हुआ है तो इतना ही लीजिए। आप जितना लें, दस लें, बीस लें, इक्कीस लें, इसकी कोई मान्यता नहीं है कि आपको इतना ही लेना है तो आपको जितना हो सके आप उतना दक्षिणा ले। इसके अलावा जितिया में हर क्षेत्र का अलग अलग नियम है तो आपके यहाँ जो सामान लगता हो आप ले लें, मगर इतना सामान पर्याप्त है। इतना भोग प्रसाद नहीं भी हो तो केवल आटे से बना हुआ आप कोई प्रसाद ले लें, इतना ही प्रसाद आप अपने लिए पूजा के लिए बहुत ही काफ़ी होगा। तो इतना प्रसाद आप ज़रूर ले लें। इसके अलावा आप और भी कुछ ले सकते हैं, जैसे जौ है, ये सब चीज़ पारण का है, वो वीडियो मैं अलग से डाल दूँगी, पारण में जो जो सामान लगता है। इसके बाद हमारे यहाँ डलिया भी भरी जाती है तो डलिया भरने के लिए भी आपको इन्हीं सामानों की ज़रूरत होगी, बस डलिया का वीडियो मैं अलग से डाल दूँगी कि आपको डलिया कैसे भरना है। इस तरह से आप जीवित्पुत्रिका व्रत की सामग्री को आप इकट्ठा कर सकते हैं। इसके बाद नहाए खाए में आपको क्या खाना है, पारण में आपको क्या करना है, इसका वीडियो में मैं अलग से डाल दूँगी, आप देख लीजिएगा। एक ही वीडियो में इतना लंबा हो जाता कि बहुत लंबा ज़्यादा नहीं डाल सकते हैं, इसलिए वो सब वीडियो मैं अलग से डाल दूँगी कि पारण आपको कैसे करना है। हाँ बस पूजा आपको कैसे करना है वो मैं दिखा दूँगी। इसमें सारी सामग्री है, इसलिए आप ये वीडियो देख लीजिए। अगर मेरा वीडियो आपको थोड़ा भी यूज़फुल लगे तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे चैनल पर बने रहिएगा। आप लोगों का धन्यवाद। हम महिलाएँ घर में तीज त्यौहार का व्रत कैसे करती हैं, यह जानने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। उसके बाद हम मिलते हैं पूजा में जीवित्पुत्रिका व्रत की। उसके बाद कथा वगैरह सभी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, तो आप इस बने रहिए और देखते रहिए मेरे चैनल पर। बाकी आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जीवित्पुत्रिका व्रत की आप सबको बहुत बहुत बधाई। भगवान करे हम सभी के बच्चों को दीर्घायु बनाएं, लंबी उम्र दें और यशस्वी रखें।